में चौदरी साहब 1952 में पहली बार नेविरोध प्रचान दिवाचित हुए अपने राजनेतिक सफर को आगे बढ़ाते हुए भारत के उच्छी सदन राज सबा तक पोचे चौदरी साहब ने अपना पूरा जीवन समाजिक समरस्ता को स्थाफिक करने एवं गेर राजवादी ताक्तों के खिलाफ रड़ाई लगने में लड़ाया चौदरी साहब ने 1984 के दंगों में अपनी जान की परवा किये बगएर अपने पुत्र पिसुखराम सिंग्यादों जी के साथ दंगाईयों का घंटो मुकाबला किया उनका सामना किया और स्ट्रैकडो सिक परिवार की जान बचाई उनके इस पराकरम को समानित करते हुए उनने शौरचक से समानित किया गया हम ऐसे महापुरुष ऐसे महायोदा को आज उनकी दस्वी पुनितिती पर सचशद नमन करते हैं आज के कारीकरम में उपस्तित कीता-तुल्ले चजिय दिनेश्य khácमा ची का भी हम स्वागत करते हैंविननन करते हैं अज यह भी फिल्लेखने हैं कि इस एक्रम में देश के कौने कोने से साधी अचैट लोग ऊपस्तित हुए हैं साथ ही वर्च्वली के तौर पे देश एवं विश्व के कुने-कुने में आज इस कारिक्रम का पिसालन हो रहा है प्रमु कुरूप से जो मंच पे लोग उपस्थित हैं उसमें श्री पासुतिवालू जी जो राजश्री उपाद्यक्ष हैं अक्री भरत श्री यादो मासवा क करनाटगा राज से आते हैं तमिलाडू से जो राश्री उपाद्यक्ष है नंद गोपाल जी करनाटगा से रामु कुनाट राश्री सच्चिव सत्रिये जो यदुबंशी राजगराना है जैसल मेर का राजगराना वहां के माराजा विक्रम सिंग जी पिहार यादो माहा सव आते जिए अσαैं उंदीद महि实शित रविट्र दह जी राम जैरगेख भैंते राम्स रांगरंशी क्रीप जी फश्री अपनी विक्रवर वे जादयां मध्य और है öğ सब्सक्राइब करता हूं कि मेरे बड़े बाबा मेरे बड़े दादा जी तुर्गी राम गुपाल सिंग यादो और चौद्वी हर्मोन सिंग यादो जी ने हमेशा किसानों गरीबों पिछड़ों और वंचुतों के लिए लगन लड़ना का हमेशा मुझे पाट पढ़ाया है हमेशा मुझे सीख दी है आज इस मंच के माध्यम से मैं कहना चाहता हूं जो मेरे पूरजों ने मुझे पाट पढ़ाया है मुझे सीख दी है मानि प्रणमंद्री जी की प्रिणना से और बजिंदर पार्टी की माध्डरेशन से मैं समाज में जनतर काम करता रहूंगा एक पारपुना मैं हम सब के गोर्ण फम सब के नेता हम सब की आन बान शान में प्रणमंद्री जी का में व्वागता हूं गन्यवाद अधन्यवाद आधनिया मोहिज जी, मैं काली संकर पुर्वांचल की धर्ती गोरकपुर से, अध्या स्रीक्रिष्ण धर्म पीटेवं सायोजद, एधकुल सीरो मरी स्रिंखला, कानपुर की धर्ती पर पुना मान्य प्रधान मंतरी जी का हर्दिक स्वागत अभिनांदन करते कि वे अपने आशिर्वाद जिनों से हम लोग को सिंचित करने की किरपा करें, आधनिया मान्य प्रधान मंतरी जी, मान्य प्रधान मंतरी नरेंद्रे मोदे, मान्य प्रधान मंतरी जी नवश्कार, मैं स्वर्गिय हर्मोहन सी यादव जी, उनकी पुन्य तिधी पर उन्हें आधर पुर्वक नमन करता हूं, अपनी स्थ्धान्जली अर्पित करता हूं, मैं सुखराम जी का भी आभार व्यक्त करता हूं, कोनों ने इस कारक्यम के लिए मुझे इतने स्नेह के साथ आमंतरित किया, मेरी हार्दी की इच्छा भी थी, कि मैं इस कारक्यम के लिए कानपूर आकर आप सब के बीच उपस्तित रहूं, लेकिन आज हमारे देश के लिए एक बहुत बड़ा लोकतांत्रिक अउसर भी है, आज हमारी नई राष्पती जी का सपत ग्रहन हुआ है, आज हादी के बाद पहली बार आदिवासी समाज से एक महिला राष्ट्रपती देश का नेत्रुत्व करने जा रही है, ये हमारे लोकतंत्र की ताकत का, हमारे सर्व समावेसी विचार का जीता जाकता उधारन है, इस अउसर पर आज दिल्ली में कई जरूरी आयोजन हो रहे हैं, सम्वेधानिक दाईतों के लिए मेरा दिल्ली में रहना बहुत स्वाभाविक, जरूरी भी रहता है, इसलिए मैं आपसे वीडियो कांफरंसिंग के जड़िये आज आपसे जूड रहा हूँ, साथियो हमारे यहां मान्यता है कि शरीर के जाने के बाद भी जीवन समाप्त नहीं होता, गीता में भगवान स्रीक्रष्ण का वाक्य है, नैनम चिद्धन्ती सस्त्रानी, नैनम दहती पावकाः, अर्थात आत्मा नित्य होती हैं, अमर होती हैं, इसलिए जो समाज और सेवा के लिए जीते हैं, वे बृत्त्यू के बाद भी अमर रहते हैं, आजहादी की लड़ाई में महात्मा गांधी हो, या आजहादी के बाद पंडित दिंदाल पाध्याई जी, रामनोर लोहिया जी, जैप्रकास नारायन जी, एसी कितनी ही महान आत्माओं के अमर विचार हमें आज भी प्रिर्णा देते हैं, लोहिया जी के विचारों को उत्रप्रदेश और कानपूर की धर्ती से, हर महुंसी यादव जी ने अपने लंबे राजनिती जीवन में आगे बढ़ाया, उन्होंने प्रदेश और देश की राजनिती में जो योगदान किया, समाज के लिए जो कार्य किया, उनसे आने वाली पीडियां उनको निरंतर मार्ग दर्शन मिल रहा है, साथियों, चौदरी हर महुंसी यादव जी ने अपना राजनिती जीवन ग्राम पंचय से शुरू किया था, उन्होंने ग्राम सभा से राज सभा तक का सफरताय किया, वो प्रधान बने, विधान परिशत सदस्य बने, साउसत बने, एक समय महर्बान सी का पुर्वा से यूपी की राजनिती को दिशा मिलती थी, राजनिती के इस श्छिखर तक पहुँच कर भी हरमोन सी जी की प्रात्विक्ता समाज ही रहा, उन्होंने समाज के लिए सक्षम नित्रत्त तयार करने के लिए काम किया, उन्होंने युवाओं को आगे बढ़ाया, लोया जी के संकल्पों को आगे बढ़ाया, उनका फौलादी व्यक्तित्वा हमने उन्नी सो चोरैसे में भी देखा था, हर मोहन सी यादव जी ने न केवल सिख संहार के खिलाब राजनितिक स्टैंड लिया, बलकि सिख भाई बहनों के रक्षा के लिए, वो सामने आकर के लड़े अपनी जान पर खेल कर, उन्होंने कितने ही सिख परिवारों की मासुमों की जान बचाई देश ने भी उनके इस नेत्रतों को पहचाना, उन्हें शावर्य चक्र दिया गया, सामाजिक जीवन में हर मोहन सी यादव जी ने जो आदर्श उदारन प्रस्तित किया, वो अतुल्निया है, साथियों, हर मोहन सी जी ने संसद में स्रद्दे अटल जी जैसे नेताओं के दौर में काम किया था, अटल जी कहते थे, सरकारे आएगी, सरकारे जाएगी, पाटिया बनेगी, बिगडेगी, मगर ये देश रहना चाहिए, यही हमारे लोक्तंत्र की आत्मा है, दल से बड़ा देश, क्योंकि दलों का अस्तित्व लोक्तंत्र की बज़से हैं, और लोक्तंत्र का अस्तित्व देश की बज़से हैं, हमारे देश में अधिकाउश पार्टियों ने, विशेश रुप से सभी गैर कॉंग्रेसी दलों ने, इस विचार को देश के लिए सहीयोग और समन्वय के आदर्स को निभाया भी है मुझे आद है जब 1971 में भारत पाकिस्तान का युत्व हुआ था तब हर एक प्रमुक पार्टी सरकार के साथ तंदे से कंदा मिलाकर के खड़ी हो गई थी जब देश ने पहला परमानु परिष्ण किया तो सभी पार्टिया उस समय भी उस समय की सरकार के साथ धटकर खड़ी हो रही लेकिन आपातकाल के दोरान जब देश के लोकतंत्र को कुछला गया तो सभी प्रमुक पार्टियों ने हम सब ने एक साथ आकर समविधान को बचाने के लिए लड़ाई भी लड़ी चौदरी हर्मोन ची आदव जी भी उस संगर्स के एक जुजारू सहिनिक थे यानि हमारे यहां देश और समाज के हीत विचार धाराओं से बड़े रहे हैं हाला कि हाल के समय में विचार धारा या राजनितिक स्वार्थों को समाज और देश के हित से भी उपर रखने का चलन शुरू हो गया है कई बार तो सरकार के कामों में विपक्ष के कुछ इसलिए अड़ंगे लगाते हैं क्योंकि जब वो सत्ता में थे तो अपने लिए फैसले वो लागू नहीं कर पाए अब अगर उनका क्रियानवाइन होता है तो उसका विरोध करते हैं देश के लोग इस सोच को पसंद नहीं करते हैं यह हर एक राजनितिक पार्टी का दाइत्व है कि दल का विरोध व्यक्ति का विरोध देश के विरोध में न बदलें विचार धारों का अपना स्थान है और होना भी चाहिए राजनितिक महत्वा करणशाय तो हो सकती है लेकिन देश सबसे पहले हैं समाज सबसे पहले हैं राष्ट्र प्रथम है साथियों लोहिया जी का मानना था कि समाजवाद समानता का सिधानत है वो सतरक करते थे कि समाजवाद का पतन उसे असमानता में बदल सकता है हमने भारत में इन दोनों परिष्थित्यों को देखा है हमने देखा है कि भारत के मूल विचारों में समाज बाद और विवाद का विशय नहीं है हमारे लिए समाज हमारी सामुहिक्ता और सहवकारिता की समुरचना है हमारे लिए समाज हमारा संस्कार है संस्कृति है, स्वभाव है इसलिए नोहिया जी भारत के संस्कृतिक सामर्थ की बात कहते थे उन्होंने रामाइन मेला शुरू कर हमारी विरासत और भावनात्म के एकता के लिए जमीन तैयार की उन्होंने गंगा जैसी सांस्कृतिक नद्यों के सवरक्षण की उसकी चिंता दसकों पहले की थी आज नमामी गंगे अभियान के जरिये देश उस सपने को पूरा कर रहा है आज देश अपने समाज के सांस्कृतिक प्रतिकों का प्रणुदार कर रहा है ये प्रयास समाज की सांस्कृतिक चेतना को जीवन कर रहे हैं समाज की उर्जा को हमारे पारसपारिक जुडाव को मजबुत कर रहे हैं इसी तरह नए भारत के लिए देश अपने अधिकारों से भी आगे बढ़कर आज करतव्य की बात कर रहा है जब करतव्य की ये भावना मजबूत होती है तो समाज अपने आप मजबूत होता है साथियों समाज की सेवा के लिए ये भी आवशक है कि हम सामाजी की न्याय की भावना को स्विकार करें उसे अंगिकार करें आज जब देश अपनी आजादी के पचतर वर्ष पर अमरित महोत्सों मना रहा है तो ये समझना और इस दिशा में बढ़ना बहुत जरूरी है सामाजी न्याय का अर्थ है समाज के हर वर्ग को समान अवसर मिले जीवन की मौलिक जरूरतों से कोई भी वंचित न रहे दलीत पिछडा आदिवासी महिलाएं दिव्यांग जब आगे आएंगे तबी देश आगे जाएगा हर महन जी इस बडलाव के लिए सिक्षा को सबसे जरूरी मानते थे उन्होंने सिक्षा के एक सेतर में जो काम किया उसने कितने युगाओं का भविश्य बनाया उनके कामों को आज सुखराम जी और भाई मोहित आगे बढ़ा रहे हैं देश भी सिक्षा से ससक्तिकरण और सिक्षा ही ससक्तिकरण के मंत्र पर आगे बढ़ रहा है इसलिए आज बेटियों के बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ जैसे अभ्यान इतने सफल हो रहे हैं देश ने आदिवासिक शेत्रों में रहने वाले बच्चों के लिए एक लव्य स्कूल शुरू किये हैं नई राष्ट्रिय शिक्षा नीती के तहत मात्र भाषा में शिक्षा का प्रावधान भी किया गया है कोशिश यही है कि गाउं गरीब परिवारों से आने वाले बच्चे अंग्रेजी की वजह से पीछे न रह जाएं सबको मकान, सबको बिजली कनेक्षन, जल जीवन मिशन के तहर सबको साप पानी, किसानों के लिए सम्मान निधी यह प्रयास आज गरीब, पिछडे, दलीद, आदिवासी सभी के सपनों को ताकत दे रहे हैं देश में सामाजिक न्याय की जमीन मजबूत कर रहे हैं अमरित काल के अगले पचीश साल, सामाजिक न्याय के इनी संकलकों की पूर्ण सिद्धी के साल है मुझे भी स्वास हैं, देश के इस अभ्यान में हम सब अपनी भुमी का निभाएंगे एक बार फिर स्रधे स्वर्गी हर्महंसी आदवजी को बिनम्र स्रधाजली आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद